स्वागत है दोस्तों आप सबका आज के इस धमाकेदार वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zimbabwe women versus South Africa emerging women cricket match की Dream11 Team Prediction के बारे में। सो दोस्तों बेस्ट विनिंग टीम बना के देने वाला हूँ, पिच रिपोर्ट बताने वाला हूँ, कैप्टन एंड वाइस कैप्टन किसे बनाना है वो भी बताऊंगा, एंड कितने बल्लेबाज, कितने ऑलराउंडर, कितने गेंदबाज को आपको अपनी टीम में शामिल करना है उसके बारे में भी हम डिटेल से बात करेंगे। सो वीडियो को बिना स्किप के पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो की। सो जैसा कि आप देख पा रहे हो, South Africa women emerging in Zimbabwe six unofficial T twenty series 2023 का second T twenty Zimbabwe women और साउथ अफ्रीका वुमेन इमर्जिंग के बीच हरारे स्पोर्ट क्लब हरारे में खेला जाएगा। सो इस मैच की पूरी डिटेल की बात करें तो देखिए मैच की जानकारी जहां पे आप देखिए Zimbabwe women versus South Africa emerging women second T twenty बीस नवंबर 2023 को पाँच बज के तीस मिनट पे, यानी कि आज के दिन पाँच बज के तीस मिनट पे ये मैच शुरू होगा हरारे स्पोर्ट क्लब हरारे के अंदर। अब मैच के पूर्व अवलोकन की बात करें तो इस श्रृंखला के पहले मैच में Annerie Dercksen man of the match थे और कैलिस नदलोवू ने 89 मैच फैंटेसी अंकों के साथ जिम्बाब्वे वुमेन के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक बनाए, जबकि Annerie Dercksen 90 match fantasy point के साथ साउथ अफ्रीका इमर्जिंग वुमेन के लिए फैंटेसी पॉइंट लीडर बोर्ड पर नंबर वन थे। अब पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो जैसा आप देख रहे हो हरारे स्पोर्ट क्लब हरारे में ट्रैक काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद मिल सकती है। पिछले चार मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर एक सौ सत्ताईस रन है। इस मैदान पर तेज गेंदबाज काफ़ी सफल रहे। हमारा सुझाव है कि आप अपनी टीम में अधिक से अधिक तेज गेंदबाजों को चुनें। सीधे मुकाबलों की बात करते हैं तो इन दो टीमों के बीच खेले गए छह मैचों में जिम्बाब्वे वुमेन ने चार और साउथ अफ्रीका वुमेन ने दो मैच जीते हैं। जिम्बाब्वे वुमेन के ऑलराउंडर ने अपनी टीम के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक अर्जित किए, जबकि बल्लेबाजों ने साउथ अफ्रीका वुमेन इमर्जिंग के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक प्राप्त किए। अब तीन बल्लेबाज विकेट कीपर आपको बताने जा रहा हूँ। पहला है मैरी एन मुसोंडा, पांच मैचों में दो सौ उनसठ रन बना चुके हैं, लास्ट मैच में अर्धशतक भी इन्होंने लगाया। दूसरा है चिप्पो मुगेरी ट्राइपेनो, पांच मैचों में एक सौ छियासठ रन ये बना चुके हैं। तीसरा है टेगोबो मैके के, सो इन्होंने पांच मैचों में उनसठ रन बनाए। अब बात करते हैं गेंदबाजों की। सो पहला गेंदबाज है नोमवेलो सिबांडा, चार मैचों में एक रन बनाए, चार विकेट लिए। दूसरा है सैसन नायडू, चार मैचों में चार रन बना चुके हैं। तीसरा है नोबुलुमको बेनेटी, इन्होंने पांच मैचों में तीन विकेट लिए।
बात करें ऑलराउंडर खिलाड़ियों की, सो पहला है कैलिस नदलोवू, तीन मैचों में अट्ठासी रन बनाए, एक विकेट लिया। दूसरा है नोंदुमिचो सांगे, चार मैचों में उनपचास रन बनाए, तीन विकेट लिए। तीसरा है सेसनी नायडू, चार मैचों में चार रन बनाए, कोई भी विकेट नहीं लिया। बात करें कप्तान और उपकप्तान के सुझाव की, तो कप्तान यहाँ पे मैरी एने मुसोंडो को सिलेक्ट करना है। लास्ट मैच में भी 71 रन की पारी खेली है, पांच मैचों में तीन बार अर्धशतक बना चुके हैं। सो कप्तान के तौर पे बढ़िया विकल्प है। उपकप्तान की बात करें तो उपकप्तान आपको नोमवेलो सिबांडा को सिलेक्ट करना है, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है और बढ़िया विकेट भी इन्होंने लिए। दोनों टीमों के स्क्वाड की बात करते हैं, सो देखिए जिम्बाब्वे वुमेन और साउथ अफ्रीका वुमेन इमर्जिंग का स्क्वाड आपके सामने अवेलेबल है। अब बनी बनाई फैंटेसी टीम में आपको बता देता हूँ, तो विकेट कीपर के तौर पे आपको मोडस्टर मुपाचिकवा को सेलेक्ट करना है। बल्लेबाज आप मैरियान मुसोंडा, एंड्रिया स्टैन को लेंगे। ऑलराउंडर के तौर पे कैलिस नदलोवू, नोंडुमिसो सेनगेस, जेस्फिन नकोमो को सेलेक्ट करेंगे। गेंदबाज के तौर पे नोमवेलो सिबांडा, सेसेन नायडू, नोबुलुम को बेनेटी, लिंडोकुले मबेरो और कुडजाई सिगारो को सेलेक्ट करेंगे। कप्तान आप जोसेफिन नकोमो को सेलेक्ट करेंगे एंड उपकप्तान कुडजाई सिगारा को सेलेक्ट करेंगे। सो दोस्तों देखिए, आप जो भी चेंजेस इस टीम में करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। दोनों टीमों के स्क्वाड को मैंने आपको बता दिया है। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करिए। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.